paneer ki sabji यूँ तो हम लोग काफ़ी तरह से बनाते हैं, खाने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। आज की जो हम paneer ki sabji आपके साथ शेयर कर रहे हैं, उसे हमने बिल्कुल ही अलग ढंग से बनाया है। स्वाद सभी तरह के paneer ki sabji से अलग है, बहुत ही बढ़िया खाने में लगती है। लास्ट में एक टिप आपके साथ शेयर करेंगे जिससे आपकी सब्जी का स्वाद भी बढ़ेगा और देखने में भी काफ़ी गजब की लगेगी। तो चलिए सब्जी को बनाते हैं। इस सब्जी के लिए हमने लिया है 300 ग्राम ताज़ा पनीर। इसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया है। ताज़े paneer ki sabji खाने में ज़्यादा अच्छी लगती है। अब इसके लिए मसाला बनाते हैं। एक बोल में एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ छोटी चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ छोटी चम्मच ही इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर चम्मच से चलाकर घोल लेते हैं। पानी बस इतना डालना है कि मसाले सारे अच्छे से घुल जाएं। सब्जी जब इस तरह से मसाले घोलकर बनाई जाती है तो सब्जी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है और इससे सब्जी देखने में भी अच्छी लगती है। मसाले हमने अच्छे से मिला लिए हैं। अब एक कढ़ाई में दो से तीन टेबल स्पून के लगभग तेल डालेंगे। इसमें मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें हम दो मीडियम साइज़ के पतले कटे हुए प्याज को डालेंगे। आधा इंच अदरक के टुकड़े को छोटा करके डाल रहे हैं। तीन कलियां लहसुन की डाल दी हैं इसमें मैंने। अब इन सबको मीडियम फ्लेम पर चलाकर ब्राउन कर लेंगे। जैसे आज हम सब्जी बना रहे हैं, इसमें सिर्फ बनाने का तरीका अलग है, हमेशा की ही तरह बेसिक से मसाले हैं, लेकिन इसका स्वाद ऐसा है कि आप इस सब्जी को चखते ही चट कर डालेंगे। अब ये देखिए प्याज सुनहरा हो चुका है। बहुत ज़्यादा इसको हमें डार्क नहीं करना है, बस अब इसे हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा और इसे ब्राउन कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं करना है, बस हल्का सा ही। ये देखिए प्याज को मैंने निकाल लिया है। अब कढ़ाई में सिर्फ एक टेबल स्पून ही तेल बचा है। अब हम मिक्सी के जार में डालेंगे दो रफली कटे हुए टमाटर। टमाटर को धोकर काटने हैं। अब हम इसमें तले हुए प्याज को डाल देते हैं। प्याज जब हल्के से ठंडे हो जाए तभी इसमें डालें। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी को, इससे बहुत बढ़िया सा सब्जी में फ्लेवर आएगा। जार को कवर करके इसको हमने पीस लिया है। ये देखिए टमाटर और प्याज का पेस्ट तैयार है। अब इसको हम साइड में रखेंगे। कढ़ाई में जो तेल बचा था उसे गर्म करके इसमें हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे एक तेज़पत्ता, एक हरी इलायची, दो लौंग। कढ़ाई में इन सबको हम डाल देते हैं। इसी के साथ हम आधा छोटी चम्मच साबुत ज़ीरा को डालेंगे। इन सबको डेढ़ मिनट के लिए चला लेंगे। इन खड़े मसालों का अपना एक अलग ही स्वाद होता है, इसलिए मैंने इनको डाला है। इन खड़े मसालों को मैंने तेल में चला लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं भीगे हुए मसालों को। चम्मच से एक बार चला लें, क्योंकि ये मसाले फूले हुए हैं, कटोरी में नीचे चिपक जाते हैं। दो तीन मिनट चलाकर इसे हम भून लेते हैं। जब इस तरह से भीगे हुए मसाले भूने जाते हैं तो ये जलते नहीं हैं। अब ये देखिए मैंने इसको भून लिया है। इसमें हम डाल देते हैं टमाटर और प्याज का पेस्ट। अब जार में हम आधा कप पानी डालकर हिला लेंगे और कढ़ाई में डाल देंगे। अब हम सभी चीज़ों को चम्मच से चलाकर मिक्स कर लेते हैं। टमाटर को भी तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। अच्छे से टमाटर ये देखिए मिक्स हो चुका है। अब इसको हम ढककर पकाएंगे, जिससे इसमें जल्दी से उबाल आ जाए और टमाटर पक जाए। टमाटर को आप खुला भी पका सकते हैं। टमाटर को चेक कर लेते हैं।
ये देखिए, इसमें उबाल आ चुका है। इस समय ग्रेवी में काफ़ी अच्छी सी महक आ रही है। टमाटर हमारे काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं। बस इसी तरह से हमको पकाना है। अब हमको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। इस समय हम डाल देते हैं इसमें चार टेबल स्पून घर की मलाई को। इसे हम चम्मच से चलाकर डालेंगे। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम हो तो उसको भी डाल सकते हैं। इससे सब्जी में बहुत बढ़िया सा टेक्सचर आता है और देखने में भी ये काफ़ी अच्छी लगती है। अब इसको हम मिला लेते हैं। मलाई या फिर क्रीम डालने से सब्जी का स्वाद भी बढ़ता है। अब ये देखिए, इसको मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम डालेंगे पनीर को। पनीर को आप चाहें तो ग्रेवी में अलग से फ्राई करके भी डाल सकते हैं, लेकिन हम इसमें पनीर को कच्चा ही डाल रहे हैं। आपका जैसा मन हो पनीर को ग्रेवी में डाल लीजिए। पनीर को डालने के बाद इसमें हम दो हरी मिर्च को डाल देते हैं। हरी मिर्च को मैंने लंबाई में चार हिस्से करके डाला है। इसको हमने तीखेपन के लिए डाला है, क्योंकि इससे पहले मैंने तीखेपन के लिए इसमें कोई भी मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। जो मैंने इस तरह से हरी मिर्च काट के डाला है वो सब्जी का स्वाद अलग ही लाएगा। पनीर को टमाटर और मसालों में अच्छे से मिला लिया है। अभी ये गाढ़ी है, इसलिए हम थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। ये हमने आधा कप पानी डाला है इसमें। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं, जैसा आपको पसंद हो उस हिसाब से इसमें नमक डालें। अब इसमें हम डाल देते हैं टेस्ट को बैलेंस करने के लिए आधा छोटी चम्मच चीनी। सबको चलाकर मिला लेते हैं। सब्जी को जैसा पतला रखना चाहते हो उस हिसाब से सब्जी में पानी डालें। चावल के साथ अगर इस सब्जी को खाना हो तो थोड़ा पतला रखिए इस सब्जी को, नहीं तो इसकी ग्रेवी हल्की सी गाढ़ी हो तभी खाने में मज़ा आता है। अब इसको हम सिर्फ 10 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर ढककर पकाएंगे, जिससे पनीर ग्रेवी के साथ पक जाए। अब इसको हम चेक कर लेते हैं। ये लीजिए, सब्जी हमारी पूरी तरह से तैयार है, क्योंकि पनीर को ज़्यादा नहीं पकाना पड़ता है। गैस की फ्लेम को अभी हम थोड़ा सा धीमा कर देते हैं और लास्ट में इसमें हम डालेंगे दो छोटी चम्मच देसी घी को। घी डालने के बाद इसको हम मिला लेंगे, जो आपकी सब्जी का स्वाद तो बढ़ाएगा ही, साथ ही साथ इसके डालने से सब्जी में एक चमक यानी शाइन आ जाती है। बहुत बढ़िया सी सब्जी बनकर तैयार हुई है। अब इसमें जो तेज पत्ता पड़ा था इसको हम निकाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल सकते हैं। ये देखिए सब्जी में कितनी बढ़िया सी चमक आई है घी डालने से। गैस को अब हम बंद कर देते हैं और इसको सर्व करेंगे। अब ये देखिए सब्जी का जो टेक्सचर है आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है और ये सब्जी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। घी वाली ट्रिक को आप भी आजमा कर देखिए, आपको पता चल जाएगा कि ये कितना कारगर है। एक बार आप भी इस तरह से पनीर की सब्जी को बनाइए, रोटी पराठा पूड़ी कुछ भी इसके साथ खाइए, मज़ा आ जाएगा। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए, कमेंट करके अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिए।